जै सोमनाथ जै द्वार किश जै बोलो विश्वनातातनी स्वर्ण अक्षरे लक्षे कवियो यश गाथा गुजरातनी आगुण वन्ती गुजरातनी जै जै गर्वी गुजरातनी यह पैर आ रहा है गया नीचे कर दन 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 मेरा जन्म बड़दा से पास में सावली जहां पर मेरे नाना बहुत साल तक रहे हैं वहाँ पर हुआ और जैनिवरी की दो तारीक को मेरा जन्म हुआ था तब काफी सर्दी थी ऐसा मुझे बताया गया है और बड़दा मैं आया लगभग विन आ वोज इन दे सेवन उसके बाद मैं ग्राजुएशन के लिए एंदबद गया सेंज इवस कॉलेज में पढ़ा फिर विद्यानगर जाके मास्टर्स किया फिर वापस बड़दा आया और फिर देखें कोइंसे ऐसा हुआ कि मुझे जॉब भी बड़दा में मिली और मैं 2007 से लेके अब तक मैं बहुत difficult question है क्योंकि ये वीडियो फिर बहुत सारे लोग देखेंगे भी तो मैं नहीं चाहता हूँ कि घर में कोई competition बन जाए पर बहुत स्वाभाविक बात है कि parents का माता-पिता का सबसे जादा प्रभाव होता है और क्योंकि दोनों की qualities बहुत अलग-अलग है तो उसका मुझे वो पूरा एक अलग upbringing मिला कि जहांपर मैं music बहुत छोटा था तब से सीखा बहुत सारे गाने किशोर कुमार हेमंद कुमार की गाने में 4th standard में था तब से सुनता रहा हूँ classical music सीखा हूँ, guitar खुदी सीखा हमेशा हमारे घर में जबी भी कोई gathering होती है तो सिर्फ musical gathering होती है कभी ऐसी normal gathering होती नहीं है तो यह सब upbringing यह सब जो characteristics है यह पूरा ममी की तरफ से आया है पिता जी बैंक में थे तो मैं नहीं कहूंगा कि मैं उनके जितना financially, powerfully manage कर सकता हूँ सब पर वो side का जो भी angle है वो सब पिता जी से आया है तो पैसे कैसे कमाने है या कैसे बचा के रखने है या कहां खरचने है कहां invest करने है वो सब जो भी knowledge है वो पूरा पिता जी के और से आया है मैं पिता जी के पिता जी मतलब अपने दादा से तो कभी मैं मिला नहीं क्योंकि पिता जी के शादी से पहले ही उनका देहाद हो चुका था पर उनके बारे में बाते बहुत सुनी वो उस जमाने में साथ आफरिका गए थे और वहाँ पर जाकर उन्होंने बिजनसे किये थे त उन्होंने जो भी बनाया, जैसे भी बनाया, उनसे ही हम हैं, और वो रूट्स जो हमारे पास हैं, हम जिस शहर में रहते हैं, यह शहर का नाम वड़ के जो बैंगिन ट्री है, उससे जाना जाता है, और बैंगिन ट्री इसलिए जाना जाता है, क्योंकि उसके रूट्स बहुत में हुई उसके बाद गांदीनगर में हुई पर मेरे स्कूलिंग का सबसे important phase में अगर कोई गिनता हूँ तो वो रोजरी है जब मैं seven standards से वहाँ अपने जोड़ा की मैं पहले एक छोटी जगा से आया था तो तब मुझे थोड़ा सा रोजरी में ये हो रहा क्यार यहां तो सब कैसे करेंगे क्या करेंगे पर मुझे एक चीज मुझे मेरे पिता जीने मैं बहुत छोटा सा तब से सिखाई थी क्लासरूम में कोई भी announcement हो तो अपना हाथ उपर कर देना कि मैं participate करूंगा चाहे कुछ भी हो तो उस वज़े से मेरे पास ड्रॉइंग पेंटिंग स्टोरीटेलिंग सिंगिंग एलोकुशन क्विज डिबेट सब के सर्टिफिकेट से बहुत सारी चीजों में मैं इतना अच्छा नहीं था फिर भी क्योंकि participant कहीं भी कुछ भी announcement वा मैंटम I am there तो उसकी वज़े से क्या हुआ बहुत exposure मिला बहुत सारा सीखना मिला बहुत सारी जगा पर हारा पर वो हार से जीतने का सीखना मिला कुछ सालों पहले टेंथ बोड का रिजल्ट आया था और उसमें मैंने देखा के तीन साड़े तीन लाख सुडेंस में से एक लाख सुडेंस फेल हुए थे गुजराती सब्जेक्ट में और यह सब गुजराती माधियम के सुडेंस थे मतलब आप सोचिए गुजराती मीडियम के सुडेंस अगर गुजराती में ही फेल होने लगे उसका मतलब यह है कि वो अपनी जो भाषा है उससे कहीं न कहीं दूर हुए जा रहे हैं क्यूं दूर हो रहे हैं इसका एक इंसिडेंट मैंने अपने आँखों से देखा और सुन है यह सेपरेट इंसिडेंस है कि यह तो बुद्धु है इसको तो इंग्लिश भी नहीं आती गुजदाती में बोल बोल करता है तो मुझे लगा कि यार कोई भी मात्रु भाषा के साथ एंबरस्मेंट शरम क्यों अटेच करने अगर मुझे कोई भाषा नहीं आती English is a language it's a skill कोई भी सीख सकता है अगर आप जर्मनी में जाएंगे तो आप कौनसी भाषा में बात करेंगे जर्मन में ही बात करेंगे अगर आप जपैन में जाएंगे तो आप कौनसी भाषा में बात करेंगे जापनीज में ही बात करेंगे क्यों क्या वो लोग English को adapt नहीं कर सकते पर ह हमारे यहाँ पर अगर आप इंग्लिश में बात करेंगे तो अब suddenly एक दम modern हो जाएंगे। वो मा की भाषा है, इसलिए वो मात्र भाषा है, तो हम मा को कैसे दुदकार सकते हैं? अगर मा की भाषा है, मात्र भाषा है, तो हमारे अंत्र तक हमारे साथ रहनी चीए। बस यही मुहीं की वज़े से, मुझे ऐसा लगा कि यह जनरेशन को कम से कम गुजराती से शरम न आए। और इसकी वज़े से मैंने वट थी गुजराती शुरू किया, वट का एक्चुली इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं है, पर स्वैग कह सकते हैं, एक खुमारी है, कि सबसे पहले हमने गुजराती म्यूजिक कॉंसर्ट करना शुरू किया, क्योंकि अगर यंग्स्टर्स को लॉक पंसर्ट है, गिटार, म्यूजिक, ड्रम्स के साथ हम लोग करेंगे, हाँ, गाने गुजराती में होंगे, 200% आएंगे, तो गुजराती के ऐसी बहुत सारी रचनाय हैं, जो हमने modern format में हमने उनको पेश की, ये वट्थी गुजराती के कॉंसर्ट हुए, इस जाके हम लोग वट्थी गुजराती परफॉर्म करके हैं, और ये pandemic आ गया, वरना there were invitations from Dubai and USA also, तो ये पहला पार्ट है उसका, दूसरा पार्ट ये है कि सोशल मीडिया से हम पेरेंट्स को, लोगों को ये कहते रहते हैं, अभी club house आया है, एक नया app है, उस पर भी हम active हैं और ये बोलता है कि मैं गुजराती में बात करो, गुजराती लिटरिचर के बारे में बात करो, पढ़ो, समझो, सीखो, language मरनी नहीं चीए, क्योंकि अगर language मर गए, तो हमारा existence ही मर जाएगा, हमारा culture वहीं पर समापत हो जाएगा, आज गुजराती का जितना भी literature है, अगर आन गुजराती किसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं खुद गुजराती हूँ, और इसलिए मैं कहता हूँ कि बद्धी भाशाओ सारी है, अंग्रेजी पन सारूज है, पन गुजराती मारूज है, तो हम हमारे family की वज़े से हैं, we are what we are because of our family, अगर हम अपनी family को नहीं जानें इसलिए खुद की family को, खुद के roots को जानना पैचानना बहुत ज़रूरी है, और ये जो अब हम कर रहे हैं, अगर हमने हमारे पुरवजों को जाना है, तो हमारे बारे में हमारी आने वाली पीडियां जाने, उसके लिए अभी से उसका record होना बहुत ज़रूरी है, तो मुझ तब radio हुआ, शायद वो चार पीडि बात उनको पता भी नहीं होगा के radio क्या होगा, तो उनके लिए तो एक अचरज एक surprising चीज हो जाएगी, पर शायद अगर वो मेरा कोई video देख पाए, चोटी clip देख पाए, या मेरे बारे में लिखा हुआ पढ़ पाए, तो मेरे खाल से वो मेरे लिए भी, जहां भी मैं दुनिया में, यूनिवर्स में मैं होँगा, तो तब मुझे भी शायद बहुत अच्छा लगी है, so I think this is a fantastic thing जो कर रहे हैं, लिखना, document करना बहुत ज़रूरी है, और या आने वाली पेडियों के लिए एक हमारे ही तरफ से एक छोटी सी ब होगी.